हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आप लोग आशा करती हूँ अच्छे होंगे। मैं अच्छी नहीं हूँ डियर, जिस तरह की वीडियो गैपिंग से पता चल रहा होगा। मैं ये अपने ससुराल का वीडियो आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ और ये आखिरी वीडियो है डियर मेरे ससुराल का। उसके बाद मैं पटना आ गई थी तो मैं इसी तरह सुबह नहा कर आई हूँ। अभी मुश्किल से किसी भी तरह अगर समय देख लीजिए तो साढ़े छः से पौने सात हुआ होगा। बाबू अभी सोया है तो मैं नहा कर आती हूँ। तो इसी रूम में मेरा सारा सामान वगैरह है, तो यहाँ पर मैं नहा कर आती हूँ और जल्दी जल्दी जो है अपना ससुराल है चूँकि इसीलिए साड़ी पहनती हूँ रोज़। कोई बाउंडेशन नहीं है लेकिन मैं पहनती हूँ और अच्छा लगता है, कभी कभी मौका मिलता है। और यहाँ पर मंगलसूत्र वगैरह पहन लेती हूँ और बाल झाड़ने का मुझे फुर्सत नहीं मिलता है क्योंकि बहुत जल्दी जल्दी सोचती हूँ सवेरे नाश्ता बना के माँ को देना है। दुर्गा पूजा में जो आई थी वही वाला मैं दिखा रही हूँ। वहाँ पर मैं एक महीना रुक गई थी, जब माँ लोग निकली थी तो फिर मैं वहाँ से आई थी। तो यहाँ पर अब जो है मेरा सब कुछ खाना पीना सब कुछ बन गया है। उसके बाद मैं शूट नहीं कर पाई थी तो मैंने खाना बना दिया है, दाल चावल सब्जी। और ये जो आप कटा हुआ देख रहे हैं ये है धनिया की पत्ती, इमली डालकर माँ बोली है चटनी बनाने, वो बना वो बनाऊंगी। खाना भी मैं नीचे दिखाऊंगी जो मैंने बना दिया है। लेकिन आज माँ बोली कि मैं जो अलती होता है जिसको घुइयाँ भी कहते हैं, कच्चू भी कहते हैं, उसका आज मैं भुंजिया बनाऊंगी अपने हाथ से। तो मैंने बोला भी कि मैं बना देती हूँ माँ। अभी जो मैं ये वॉइस ओवर कर रही हूँ डियर, आप देख रहे होंगे <laughs> मुझे इतनी ताकत नहीं मिल रही है कि मैं लगातार बोल पाऊँ, थोड़ी सी तबीयत डाउन चल रही है। और उसके बाद मैंने कहा कि मैं माँ हेल्प कर देती हूँ, लेकिन वो बोल रही थी नहीं बेटा ऐसा कुछ नहीं है, तुमने इतना बनाया मैं बनाती हूँ, तुम भी खाना। तो मुझे भी लग रहा था कि मैं थोड़ा वीडियो बना लूँ माँ का, क्योंकि आप लोग बहुत बार पूछते हैं कि क्या हुआ है माँ को, तो मैं नहीं बता पाती हूँ, बताना भी नहीं चाहती हूँ डियर, थोड़ा सा भी है। लेकिन अब आप लोग भी प्रोत्साहित नहीं करते हो, आप लोग कमेंट करना छोड़ देते हो। आप लोग मुझे प्रोत्साहित करो कि नहीं आप डेली वीडियो डाला करिए, चाहे अगर मैं किसी काम का, अभी तो फ़िलहाल मैं कोई काम वगैरह नहीं कर पाती हूँ, नहीं कर रही हूँ, तो बात ही करिए, इस तरह टाइप का थोड़ा मोटिवेट आप लोग करिए, नहीं तो मैं बिल्कुल एकदम अजीब सी हो गई हूँ।
छै और सब्जी भात रोटी हमरा किछु भेबे नहि छै। और तैयार भए और सब छै ने।
तो यहाँ पर माँ बना रही है, अभी तो मैं पटना में हूँ, आ गई हूँ। माँ लोग मुंबई चली गई है क्योंकि उनका ट्रीटमेंट पटना में संभव नहीं हो सका।
हमरा किछु तीर से जे
एक महीना घर पे रही, इनको घर पे रहने का शौक़ था तो उनके साथ मैं वहाँ रही, वहीं पे वहीं से मैं थोड़ा ज़्यादा बीमार हो गई हूँ।
रहै खेत मे टोटो आलू भी बच्चा के
और ये किचन में अभी इधर टाइल्स वगैरह लगा है सब कुछ।
बुनैयो लके ओहो।
माँ की इच्छा थी कि ये सारा चीज़ फिनिश होना चाहिए, तो मेरे ससुर साहब ने ये सब कुछ करवा दिया है। वाशरूम वगैरह का भी टाइल्स वगैरह पूरा लगाया है। लेकिन मैं सोच कर यहाँ से गई थी डियर कि मैं डेली का वीडियो शेयर करूँगी, लेकिन वहाँ जाते ही सिचुएशन बहुत ख़राब हो गया। और कभी तो मैं ज़रूर शेयर करूँगी, दो चार दस दिन ठीक रहा, लेकिन उसके बाद धीरे धीरे जो है सिचुएशन बिल्कुल नकारात्मक हो गया वहाँ का। और अगल बगल के लोग जो होते हैं थोड़ा अच्छे नहीं होते हैं डियर गाँव के लोग, कुछ अच्छे होते हैं, कुछ अच्छे नहीं होते हैं। बहुत तरह की बातें थी जो मैं शेयर, बहुत कारण है जिससे कि मैं बीमार हो गई हूँ डियर, लेकिन मैं ठीक होने का प्रयास कर रही हूँ, ठीक हो जाऊँगी, आप लोगों के सामने बहुत जल्द आऊँगी। तो यहाँ पर माँ, मैं वीडियो बना रही हूँ, मेरे से बात भी वो कर रही हैं। और मुझे भी लोगों ने बहुत भड़काया डियर कि आप मत किया करो, इनको इतनी बड़ी बीमारी है, ये है, वो है। बहुत इनके ख़िलाफ़ मुझे भड़काया, लेकिन मैं बाय गॉड ईश्वर की कसम खा के कहती हूँ, मैंने कई लोगों को जवाब भी दिया, चूँकि अभी मेरी उतनी पुरानी शादी नहीं है, लेकिन फिर भी मुझे बहुत बुरा लगा। मैंने कहा मैं वहाँ से आई हूँ इनके साथ और आप लोग मुझे इस तरह से बोलते हो। तो उसके बाद फिर उसी, वही लोग फिर माँ के पास आते थे और कुछ और बोलते थे। तो मैंने माँ को एक दिन बोला, माँ को, पिताजी को, सबको ये लोग तो डबल रोल प्ले करते हैं, अपने घर में ये लोग तो ऐसा कर रहे हैं, ऐसा कभी नहीं किए थे। तो इन लोगों को भी विश्वास नहीं हुआ। और ये देखिए नीचे मैंने खाना बना कर रखा है डियर, सब ऊपर वगैरह ये मसाला भून कर रखा है, क्योंकि मुझे घर का ही मसाला पसंद होता है, तो वहाँ पर भी मैंने भून कर रखा था। शुरू का भी मैंने दिखाया था। मैं ईमानदारी पूर्वक अपना सारा काम करती हूँ डियर। और और बाकी जो लोग जैसा करते हैं उसको, उसके लिए भी ईश्वर है my dear. और यहाँ पे माँ मेरे से बात कर रही है, उन्होंने छौंक लगा दी और फिर मुझे सिखाती थी वो बैठकर कि ऐसे पलटाना है वैसे पलटाना है, और काफ़ी टेस्टी बना था। ये अलती का भुंजिया। और आज काफ़ी दिन बाद मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ और तबीयत भी डाउन है, वो तो आवाज़ बता रही होगी आप लोगों को। और ये जो लाल मिर्च है इसको भून कर माँ ने निकाला है, इसको बोली हैं कूट कर इसमें डालने के लिए। और यहाँ पर मैं आपको, चूँकि ये लास्ट वीडियो मेरे ससुराल का है डियर, इसीलिए मैं इसमें ना सारा क्लिप दो तीन दिन का मिला के आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ my dear. उसके बाद यहाँ का मैं शेयर करूँगी आपके साथ। तो ये घर वगैरह पेंट हो रहा है, दीवार वगैरह, तो हर दुर्गा पूजा में होता था। तो इस बार मेरे हस्बैंड ने मना किया कि अभी इतना घर में खर्चा नहीं करना है जब स्थिति विपरीत है। और ये देखिए शॉपिंग होके आया है दुर्गा पूजा में जो सबका कपड़ा वगैरह आता है, तो डब्बे वाली साड़ी मेरी और मेरी देवरानी की है, और ये सब साड़ी माँ का है, अगल बगल वालों का है और काम करने वाली का है, सब मैं अभी आपको दिखाऊंगी डियर। तो फिर यहाँ पर मेरे ससुर सब दिखा रहे हैं, माँ सब देख रही है। तो मेरे ससुर बोले नहीं काम होने दो, अगर काम वगैरह कुछ भी नहीं हुआ या कोई भी काम में परिवर्तन आया तो ये समझ जाएंगे कि मेरी तबीयत कुछ ऐसी है या डॉक्टर कुछ ऐसा बोल दिया है, इसीलिए सारा काम उसी तरह से हुआ डियर। लेकिन मैंने आप लोगों को कहा था ना कि हम लोगों में क्या होता है, पूजा लगातार नहीं चलता है, तो पांच पूजा को ही हम लोगों में कोई एक्सपायर कर गया था, छुतक हो गया था। तो अष्टमी के लिए जो मैंने पिंक कलर की साड़ी आप लोगों को दिखाई थी, और ब्लाउज उसका डिजाइनर बनाया था, कुछ नहीं पहन पाई क्योंकि छुत्तक में नया कैसे पहनती। तो ये सब साड़ी जो है मूँगा कोटा है, कॉटन है, ये सब साड़ियाँ माँ के लिए है और ये जो है ये काम करने वाली के लिए है। इसके पहले जो आपने और भी देखा काम करने वाली मेरे मुंह से निकल जाता है डियर, मुझे माफ़ कर दीजिएगा, जो हाउस हेल्पर है वो है। और फिर यहाँ पर सबका कपड़ा वगैरह आ गया था। अष्टमी के दिन हम लोगों के यहाँ नया कपड़ा जगता है, लेकिन चूँकि कुछ हुआ नहीं तो ऐसे ऐसे ही सब किस हर किसी ने रख लिया। मैं अपना अभी तक आपको नहीं दिखाई हूँ, आई हूँ डियर। तो जैसे ही सोचिए आने से अब मुझे लगभग पंद्रह बीस दिन एक महीना हो जाएंगे। सब उसी तरह बैग वगैरह रखा है। और यहाँ पर मैं माँ का गोदरेज ठीक कर रही हूँ। जो अलमारी है ये न्यू लिया गया है, सारा पेटीकोट साड़ी सब मैं फोल्ड करूँगी। और इसमें एक साड़ी आपको वो देखने को मिलेगा जिसका मैं ब्लाउज मैंने आपको शायद नहीं दिखाया, डिजाइनर है, लेकिन ये साड़ी यही मैंने माँ को दिया था। ब्लाउज मैंने बना लिया था तो वो उतना पीछे का डिज़ाइन वाला ब्लाउज नहीं पहनती हैं। तो ये साड़ी उनको काफ़ी अच्छा लगा था, मुंबई में भी पहनी थी, लेकर भी आई हैं। तो ये गोदरेज इस तरह से मैंने सारा खाली किया और इस तरह से उनके सारे चीज़ को समेट कर मैंने रखा। काफ़ी समय लग गया था डियर, दो तीन घंटा। और आ, कुछ साड़ी में आयरन भी किया। और जो ये समेट रही हूँ, माँ को अभी पता नहीं कि इनको पुनः वापस मुंबई जाना है, लेकिन जब इनका कष्ट बढ़ गया तब फिर ये खुद तैयार हो गई जाने के लिए। और उसके बाद डियर वहाँ पर भी मेरे बच्चे का इतना तबीयत ख़राब हो गया, इतना तबीयत ख़राब हो गया, बुरा वक्त इंसान का पीछा नहीं छोड़ता है। आप लोग ये बिल्कुल मत सोचिएगा कि हम के निगेटिव दिखाते हैं, नहीं डियर, पॉजिटिव भी हम दिखाया करते थे, लेकिन अभी थोड़ा ऐसा हो गया है। खैर कोई बात नहीं है, सब ठीक हो जाएगा, सब ठीक हो रहा है, ईश्वर को पकड़े हैं। तो यहाँ पर नेबुलाइज़र, उसको सांस फूलने की प्रॉब्लम हो जाती थी, एलर्जी का प्रॉब्लम था। तो यहाँ पर ये मेरे देवर हैं, तो रात वगैरह में भी ये मेरे दोनों मेरे देवर हैं, ये चचेरे देवर थे, वो मेरे अपने देवर थे पीले टी शर्ट में। तो यहाँ पर फिर से मुझे लगता है आज दसवीं है, यस आज दसवीं है। और यहाँ पे बाबू को कपड़ा पहना के बाबा दिखा रहे हैं, तो बोल रहा है बाबा को मुझे पहना दीजिए। और यहाँ पर फिर से माँ माँ थोड़ा सा माँ को साड़ी वाड़ी ये वो सेलेक्ट करना, ऑरेंज लाल देखकर माँ को लगता है मैं पूरा का पूरा रख लूँ, लेकिन सात आठ साड़ी माँ को ये भी दो लेकर गए थे, मैं भी एक लेकर गई थी, पिताजी मेरे ससुर भी चार पांच साड़ी लाए, तो काफ़ी साड़ी इनको हो गया था। <laughs> फिर भी इनको लगता था, मुझे बोल रहे थे दुल्हन दुल्हन तुमको जो मिला है, ऐसे हम लोग दूसरे भाषा में बात करते हैं तो अच्छा लग रहा है। मैंने कहा आप इसको रखिए, मैंने दे भी दिया था, लेकिन फिर मेरे ससुर बोले रखो तुम इसको, नहीं अच्छा लगेगा, ये दूसरा चीज़ है, ये दूसरा चीज़ है, इस तरह करती है। तो ऐसे करके यहाँ पर मैं सब्ज़ी बना रही हूँ, इधर दूध भी चढ़ा दिया है, उधर कपड़ा वगैरह भी देखने जाती हूँ। मेरे हस्बैंड भी अभी वहीं हैं, गांव में ही। और फिर हम लोग मेला देखने के लिए रात में शाम में निकलेंगे रिजर्व गाड़ी से, क्योंकि मेरे हस्बैंड ने कहा मम्मी को घुमा देंगे, ज़रूरी है, इस बार घुमा देते हैं अच्छे से। तो ये देखेंगे, ये पीली वाली जो साड़ी रखी है, ये मेरी साड़ी है और माँ सबको निकाल निकाल कर दे रही है और बाबा इसको पहना रहे हैं और उसके बाद हम लोग रेडी होके चलेंगे मेला देखने। बाबू ये पहन के नहीं जाएगा, दूसरा पहनेगा, बस ये पहन के नाप रहा है कि आ रहा है या नहीं। फिर माँ रेडी होंगी, माँ वही साड़ी पहनेंगी जो ये लेकर पहुँचे हैं। ये नवमी के दिन पहुँचे थे, जब इनको पता चल गया कि अब पूजा पाठ नहीं होगा तो फिर बोलेंगे कि दो दिन पहले जाके क्या करेंगे। और अगर आप लोग भी कोई घर ससुराल में रहते हो डियर, मैं, मेरा ये पहली बार का experience है, काफ़ी दिल टूटा है, मुझे नहीं पता था, लेकिन अगर आप लोग ससुराल में रहते हो कोई भी, तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है किसी बाहरी को एंट्री मत दो डियर। वैसी औरतें जो दिन भर घर से बाहर रहती हैं, ये मेरे हस्बैंड हैं, जो दिन भर घर से बाहर रहती हैं, जिनका काम रहता है उसके घर जाओ उसके घर जाओ, पूरा गांव जानता है मेरे बारे में, सब कोई तारीफ़ करता है, बहुत अच्छी बहू है, बहुत ही अच्छी बहू है, पढ़ी लिखी, मेरी सास खुद बोलती है। लेकिन जब किसी के पीछे कोई लग जाए डियर तो बहुत परेशानी होती है। यहाँ पर मैंने माँ को तिखुर बना कर दिया है, ये खा कर ये जाएंगे मेला देखने। गाड़ी आ गई है, अब हम लोग जल्दी जल्दी रेडी होते हैं, फिर निकलते हैं मेला देखने के लिए। तो थोड़ा सा आप लोग वो सीन भी देख लीजिए, गांव का है, तो कहाँ आप लोगों को देखने के लिए मिलेगा। हालांकि हम लोग का मेन मेला भागलपुर का होता है, लेकिन माँ भागलपुर उतना दूर नहीं जा पाती। साड़ी मैंने पहना दिया, पिन वगैरह लगा के यही लेके आए हैं। और मेरी सासू माँ कभी भी बाल वगैरह नहीं झाड़ती थी, उनको बासी बाल रखना बहुत अच्छा लगता है।
नमस्कार सर,
मैं तो अच्छे से तैयार हुई थी, लेकिन उतने भी अच्छे से नहीं हुई थी डियर, क्योंकि
मैं प्रीतम पांडे।
वहाँ देखिए ना हरा वाला।
अंदर से थोड़ा सा मन दुखी था मेरा और तबीयत बिगड़नी शुरू मेरी हो गई थी।
सुंदर दिख रहे दोनों साइड।
एक तो पहले मेरे बेटा का तबीयत ख़राब हुआ, उसके बाद मेरी बिगड़नी तबीयत शुरू हो गई।
यो सड़क बनी
हाँ बनी
समझ में नहीं आ रहा था क्या करूँ नहीं करूँ, लेकिन मैंने मैरून वाली साड़ी पहनी है और मैरून जो कंगन लिया था वो सब पहना है मैंने, तो अपना लुक मैं तो शेयर ही नहीं कर पाई।
लेकिन याद।
और ये गांव का नज़ारा आप लोग देख लो। मेन मेला तो भागलपुर में लगता है, लेकिन वहाँ हम लोग गए नहीं डियर, यहाँ गए, आधे घंटे में वापस आ गए। और इनको था कि मम्मी को लेके जाएं और माँ भी चाहती थी, तो चलिए हम लोगों ने भी अपने तरफ से तो खैर कोई कुछ कमी नहीं रखा डियर। और बाकी क्या करिएगा, नसीब नसीब की बात होती है। तो डियर आप लोग जो भी चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करिए, मुझे सपोर्ट करिए। मैं कभी ऐसा नहीं बोलती थी, लेकिन अब मुझे लगता है कि मैं नीडी हो गई हूँ, ऐसा बोलती हूँ। आप लोग मेरा सहयोग करिए। और यहाँ पर हम लोग पहुँच गए हैं। मैं एसी का गाड़ी है लेकिन एसी नहीं चलाने देती हूँ, मुझे बहुत सारा <laughs> वोमिटिंग होने लगता है डियर, मन घूमने सा लगता है, इसीलिए मैं शीशा उतार कर ही जाती हूँ, जिसके कारण मेरे हस्बैंड बहुत गुस्सा करते हैं। और ये मेरी सासू माँ हैं, बाबू का हाथ पकड़ी हैं।
मैं पीछे हूँ, मैं वीडियो बना रही हूँ। अभी इसको भगवान से कोई मतलब नहीं है, बस इसको पहले खिलौना ही चाहिए। और नॉर्मली हम लोग आ गए हैं स्लीपर पहन के मेला में, क्या सैंडल वैंडल बाबू भी जूता नहीं पहना, ये हाथ पकड़ के ले जा रहे हैं, बात करते हुए जा रहे हैं। हालांकि मेरी सासू माँ बिल्कुल ठीक ठाक है, आप देख ही रहे हो, पैर में इतना भारी पायल है, हाथ में शाखा पुलाव लहठी, सामने से देखिएगा तो उतनी ही अच्छी लगती है, उतनी ही जवान है, लेकिन ऊपर बैठा सारा डिसीजन वही करता है डियर। पता नहीं उन्होंने क्या सोचा है। इनकी तबीयत की तो दुआ मैंने बहुत की, सब कुछ किया डियर। अब तो बाकी सब ईश्वर के हाथ में है, लेकिन मेरे लिए आप लोग थोड़ा सा दुआ करो डियर कि मैं पहले की तरह उठकर बैठ जाऊं। मेरा सब कुछ छूट गया है डियर, पढ़ना लिखना मेरे एजुकेशनल चैनल पर भी देखोगे बहुत दिनों से मैंने छोड़ रखा है। काफ़ी गर्मी है। माता रानी को आप लोग भी प्रणाम करिए, आप लोगों की सब मनोकामना पूरी हो। यहाँ माँ खड़ी है। मेरे हस्बैंड चले गए बतासा लाने, बाद में याद आया उनको कि नहीं चढ़ाना था क्योंकि वही कोई एक्सपायर कर गए। फिर यहाँ से गए थोड़ा सा घूमनी मुरी होता है, झाल मुरी गांव में, आप लोग कौन कौन खाते हैं बताइएगा डियर। वहाँ पे मैं गई, मैंने कहा थोड़ा ही बनवाइएगा क्योंकि वो सब खाने का मन नहीं कर रहा था, क्योंकि मेरी तबीयत शुरू हो गई थी ख़राब होनी नवमी के रात से ही। तो वहाँ से हल्का फुल्का सब कुछ खाया पिया हल्का फुल्का, और फिर घर आई। तो घर में बहुत सारा अंदर बैठा हुआ था पूरे गेट में।
बंदर
घर आकर चाय वगैरह बनाई, पूरा शाम हो गया था घर आते आते। उसके बाद और दस दिन वहाँ पे रही, जैसे कि पंद्रह तारीख को शादी थी, पच्चीस तक रही, उसके बाद गए थे डियर। ये देखिए गांव का इस तरह से मेला है। बेटे को जलेबी दिया है, बोल रहा था ऐसे खुले में नहीं खाना है, चूँकि इसने कभी इस तरह से देखा नहीं था। और ये इस बार देख रहा है, बड़ा हो गया है। और ये देखिए घर आने के बाद मेहमान सारे बैठे हुए हैं। तो इस तरह से हो जाता है डियर, ससुराल में <laughs> रहने में बहुत डर लगता है, अकेला जीना मुश्किल कर देता है ये लोग, हमेशा गेट लगा कर रहना पड़ता है। तो ये लास्ट वीडियो था मेरे ससुराल का डियर।
लगन वहाँ भंडार सब जाके बैठ गया।
उम्मीद करती हूँ आप लोगों ने पसंद किया होगा। वीडियो को लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करिएगा, मेरे अगले वीडियो का इंतज़ार करिएगा, मुझे ढेर सारा प्यार दीजिएगा, आप लोगों से उम्मीद है। Bye bye dear, bye bye, love you all. अपना ध्यान रखिएगा। मिलती हूँ मैं आपसे बहुत जल्द अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय डियर, अपना बहुत बहुत ध्यान रखिएगा।